तो बक्सर में लड़ाई टफ होने जा रही है, क्योंकि अश्विनी चौबे की संभावना व्यक्त की जा रही है कि उनका टिकट इस बार कटेगा, तीसरी बार नहीं आ पाएंगे, यानी हैट्रिक मारने से इन्हें भी वंचित होना पड़ सकता है। राष्ट्रीय जनता दल का सात सीटों पर ही मुकाबला हुआ था जनता दल यूनाइटेड के तरफ से। कि नीतीश कुमार ने जो उनके गले में घंटी बांधी जा रही थी, वो घंटी वो सीधे तौर पे लालू प्रसाद के गले में बांध करके और आगे की रणनीति बनाना चाहते हैं, जिससे कि नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका Bharat Live पर। और जिस तरह से Bihar की राजनीति करवट ले रही है, एक बार फिर आपके सामने हम एक ऐसी खबर लेकर के हाजिर हैं जो खबर आने वाले 2024 के चुनाव को छोड़िए ना, उससे पहले ही बड़ा असर दिखाएगी। और ये असर खास करके लालू प्रसाद के लिए बड़ा ही कठिन जो स्थिति है, परिस्थिति है, वो पैदा करने वाली है। नीतीश कुमार के गले में घंटी बांधने की तैयारी हो रही थी। कहा यह जा रहा था कि कौन जाकर के नरेंद्र मोदी के गले में घंटी बांधेगा, और इसके लिए सबसे ज़्यादा उपर्युक्त व्यक्ति अगर किसी को खोजा गया, ढूंढा गया, तो उसमें नीतीश कुमार नजर आए। इसलिए कि नीतीश कुमार बेदाग छवि के थे और नरेंद्र मोदी के साथ बहुत लंबे समय तक रह गए थे, इसलिए उनको वहाँ के कल पैंतरे पुर्जे सब पता था कि कौन रेंज कहाँ लगाना है। इसको लेकर के लालू प्रसाद ने एक पहल किया और उन्होंने देश के अलग-अलग राजनीतिक दल, क्षेत्रीय दल और नेताओं को समझाने में सफलता प्राप्त की कि नीतीश कुमार को आगे करके पहले इस संगठन को बना लिया जाए, वो हो गया। नीतीश कुमार भी इस बात को समझ चुके थे और नीतीश कुमार इस गठबंधन को बनाने में अहम भूमिका निभाते हुए उन्हें इस बात का गुमान था कि गठबंधन जैसे ही तैयार होगा तो नीतीश कुमार के हाथ में एक बड़ा पावर मिलेगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब स्थिति यहां तक आकर अटक गई है कि नीतीश कुमार की पार्टी के भीतर ही विद्रोह की स्थिति है। कई विधायकों ने नीतीश कुमार के कई फैसलों पे उंगली उठा दी है। अब ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार के लिए सबसे जरूरी है कि वो अपने पार्टी को समेट करके रखें और यह एहसास कराएं कि आने वाले समय में कहीं से कुछ भी घाटे का सौदा नहीं होने वाला है। यानी कि अपने सांसदों को समझा पाएं कि उनको क्षति नहीं होगी, उन्हें चुनाव लड़ाया जाएगा और साथ में पार्टी के नए लोगों को भी मौका दिया जाएगा। या आखिर कैसे होगा, ये बड़ा टेढ़ी खीर है, लेकिन इन सब का रास्ता कहीं ना कहीं नीतीश कुमार ने अपना लिया है। इसमें से जो उन्होंने फार्मूला बनाया है वो फार्मूला 2019 के आधार पर है और 2019 के आधार पर अगर देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध नीतीश कुमार खुद को खड़ा नहीं करने का प्लान बना रहे हैं। कुछ सीटों को छोड़ करके नीतीश कुमार ऐसी सीटों पे जहां उन्हें लगता है कि उनके लिए मुश्किल होगा, युद्ध लड़ना, तो वहाँ वो हथियार जो है वो लालू प्रसाद वाला प्रयोग कर रहे हैं। ऐसी करीब सत्रह सीटें जो भारतीय जनता पार्टी ने जीती हैं उसके आंकड़े सेट किए जा रहे हैं। उन आंकड़ों पे राष्ट्रीय जनता दल को लड़ाने की तैयारी में लग गए हैं नीतीश कुमार। पहले भी आपको पता है कि लगभग सात सीटें ऐसी थी जहां राष्ट्रीय जनता दल और भारतीय जनता पार्टी की सीधी टक्कर हुई थी। तो ये सात, सात सीटें तो कंफर्म ही हैं, लेकिन इसमें सात सीटों में से भी नीतीश कुमार देखेंगे कि किस सीट पर उनके समीकरण के हिसाब से सब कुछ ठीक बैठता है, फिट बैठता है। वहां नीतीश कुमार अपनी सीटों की जगह पर उन सीटों को ज़्यादा तरजीह देंगे। ऐसी स्थिति में अगर 2019 की स्थिति देखा जाए, उसको 2024 से तुलना किया जाए, तो बेगूसराय की सीट की अगर बात करें तो बेगूसराय में जहां एक तरफ गिरिराज सिंह जीते थे, वहां कांग्रेस खड़ी हुई थी और महागठबंधन वहां हारा था। कांग्रेस ने अपने सबसे दिग्गज कन्हैया कुमार को उतारा था, लेकिन बेगूसराय में कहीं ना कहीं कांग्रेस में आज जो कन्हैया कुमार हैं वो सीपीआई से चुनाव लड़े थे, सपोर्ट करने की बात चल रही थी, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल ने अपने उम्मीदवार को उतारा और नतीजा ये हुआ कि वहां बेगूसराय से चुनाव जीत गए गिरिराज सिंह। गिरिराज सिंह ने अपना स्थान परिवर्तन किया था, इसमें बहुत झमेला हुआ था, आपको सब पता है। लेकिन अब जो 2024 के आंकड़े बिठाए जा रहे हैं उसमें कन्हैया कुमार और राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से कोई अल्पसंख्यक उम्मीदवार, इन दोनों में चल रहा है। अब देखना दिलचस्प होगा कि इसमें क्या इस बार कांग्रेस के जिम्मे ये मिलता है, क्योंकि कन्हैया कुमार अब कांग्रेस का हिस्सा हैं और ऐसी स्थिति में कहा यह जा रहा है कि गिरिराज सिंह को कड़ी टक्कर दे सकते हैं यदि राष्ट्रीय जनता दल उनके साथ मजबूती के साथ खड़ी रहे तो। वहीं दरभंगा की बात करें तो दरभंगा में भी टसन बहुत ज़बरदस्त हुआ था और यहाँ भी सीधी लड़ाई हुई थी। दरभंगा में जो कुछ भी हुआ था वो आपको सब पता है। यहाँ पर राष्ट्रीय जनता दल चाह रही है कि यहाँ से वो अल्पसंख्यक उम्मीदवार को उतारे, जो पिछली बार किया था। लड़ाई बहुत कड़ी थी, लेकिन चूंकि खे, खेमे खेमे में बटे हुए लोगों के कारण मामला गड़बड़ा गया था और इधर जेडीयू जो है यहाँ इस बार दरभंगा में अपनी स्थिति मजबूत करने का देख रही है, तो हो सकता है कि जनता दल यूनाइटेड इसमें कोई गया नया गेम खेले। संभावना व्यक्त की जा रही है कि इसमें आपको मुकेश सहनी को भी उतारा जा सकता है, जो जदयू के तरफ से फील्डिंग करेंगे, यानी कि अपने ही सिंबल पर, लेकिन उनका जो अलायंस होगा वो जदयू के साथ होगा। और दूसरी तरफ मुस्लिम उम्मीदवार खड़ा करने के लिए जो पिछले उम्मीदवार थे उन्हीं को कंटिन्यू करने के लिए अब्दुल बारी सिद्दीकी को तैयारी कर रही है राष्ट्रीय जनता दल। मुजफ्फरपुर की बात करें तो मुजफ्फरपुर में भी यहाँ चल रहा है कि अगर मुकेश सहनी इस खेमे में आ जाते हैं तो दरभंगा की जगह वो प्रायोरिटी में मुजफ्फरपुर लड़ना चाहते हैं। ये दोनों ही सीट मुकेश सहनी अपने लिए खोज रहे हैं और ऐसी स्थिति में देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ मुजफ्फरपुर में जो चुनाव के तर, के तरीके हैं उसमें भूमिहार मतदाता के साथ साथ यहाँ अल्पसंख्यक समाज और साथ में मुजफ्फरपुर में निषाद समाज का भी बड़ा योग एक वर्ग है जो अक्सर अजय निषाद को के तरफ वोट करता है। इन सारी बातों को लेकर के अब आने वाले 2024 के चुनाव में इसके लिए भी तैयारियां चल रही हैं कि किसे चुनाव लड़ाया जाए, जिसमें ये तय किया जा रहा है कि क्या भूमिहार को लड़ाया जाए या निषाद समाज से किसी को खड़ा किया जाए या फिर यहाँ पर कोई और समीकरण गढ़ा जाए। लेकिन शिवहर की बात करें, शिवहर में भी रमा देवी का उम्र काफ़ी हो गया है। यहाँ भी पिछली लड़ाई जो थी राजपूत वर्सेस रमा देवी थी। अब यहाँ ईबीसी के किसी कैंडिडेट को खड़ा करने की तैयारी जहाँ एक तरफ चल रही है, वहीं आनंद मोहन का नाम खूब तेज़ी से चल रहा है कि आनंद मोहन के परिवार से किसी को शिवहर से लड़ाया जा सकता है। पहले भी उनका इस सीट पर रहा, अभी उनके पुत्र जो हैं वहाँ से विधानसभा जीत करके आए हैं, तो राजपूत समाज के भी नेता को वहाँ दिया जा सकता है। ये लड़ाई नीतीश कुमार ट्रांसफ़र करना चाहते हैं और देखना होगा क्या यहाँ से रिजल्ट आता है। नीतीश कुमार की भी नज़र इस पर पड़ी हुई है। वहीं सारण की बात करें तो राजीव प्रताप रूढ़ी यहाँ के सांसद हैं वर्तमान में, लेकिन यहाँ तीन एंगल पे काम चल रहा है। एक जहाँ इस सीट पर भूमिहार उम्मीदवार को खोजा जा रहा है, संभावना व्यक्त की जा रही है कि यहाँ से इस बार जो गंगा उस पार के जो सीट हैं, जहाँ जहाँ पर प्रशांत किशोर ने अपनी यात्रा लगभग कंप्लीट कर ली है, उन सभी ऐसे 20 से ज़्यादा लोकसभा सीट है जहां इस बार प्रशांत किशोर अपने उम्मीदवार खड़ा कर रहे हैं। तो सारण में जहां एक तरफ भूमिहार की बात की जा रही है, भूमिहार से आप समझ ही सकते हैं कि कौन है, तो वहीं नोनिया समाज के भी नेता को, चूंकि नोनिया समाज का इन क्षेत्रों में अच्छा खासा पकड़ है, वो यहाँ तक कहा जा रहा है कि जो सहनी समाज है, नोनिया है, बिंद है, निषाद हैं, ये सब लोगों को मिला जुला करके जो वहाँ वोट है वो जीत का आंकड़ा होता है। तो ऐसी स्थिति में संभावना व्यक्त की जा रही है कि इस बार नोनिया समाज को लड़ाया जाए, लेकिन वहीं राष्ट्रीय जनता दल एक बार फिर से यादव नेता पर, यादव समाज के नेता पर भरोसा जताएगा और ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार का फैसला और नीतीश कुमार इस मामले को शिफ्ट कर सकते हैं। इस सब के प्लान तैयार हैं। अगर आरा की बात करें तो राजकुमार सिंह यहाँ के वर्तमान सांसद हैं और आरा में यादव वर्सेस राजपूत या राजपूत वर्सेस राजपूत कराने की तैयारी चल रही है, लेकिन इस बीच में कुशवाहा समाज का भी यहाँ पर एक अच्छा खासा पकड़ है, तो कुशवाहा नेता को भी खोजा जा रहा है जो मजबूती के साथ चुनाव लड़ सके और यहाँ इस बार अपने दम पे चुनाव लड़ना चाहते हैं आरा में नीतीश कुमार। इसके लिए वो तैयारी भी शुरू किए हैं। आपने देखा होगा कुशवाहा समाज के नेताओं को एकजुट किया जा रहा है। तो पाटलिपुत्रा की बात करें तो पाटलिपुत्रा में रामकृपाल यादव दूसरी बार जीत करके आए हैं, 24 में हैट्रिक मारने वाले हैं, लेकिन यहाँ जो मामला है वो राष्ट्रीय जनता दल के तरफ शिफ्ट हो गया है और नीतीश कुमार चाहते हैं कि यहाँ से यादव के अलावे भूमिहार मतदाता के तरफ भी ध्यान दिया जाए और यहाँ पर भूमिहार उम्मीदवार उतारा जाए। इसके लिए वो तैयारी शुरू कर रहे हैं और ख़ास करके राजधानी की सीटों पर इस बार नज़र है कि अगर एक सीट राष्ट्रीय जनता दल की तरफ जाता है तो दूसरी सीट वो खुद अपने लिए खोजेंगे। पटना साहिब की बात करें तो रविशंकर प्रसाद वर्सेस कायस्थ होने वाला है। अब कायस्थ में कौन उम्मीदवार होगा, कहा तो यहाँ तक जा रहा है कि रविशंकर प्रसाद का भी इस बार चुनाव लड़ना संदिग्ध है। ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी निश्चित रूप से किसी कायस्थ उम्मीदवार को ही उतारेगी, क्योंकि ये सीट कायस्थों के लिए कहा जाता है कि सबसे मुफीद है और यहाँ अक्सर रिजल्ट आता रहा है। तो वहीं यादव पर भरोसा करने की बात की जा रही है। दूसरी तरफ आपको बता दें कि कायस्थ उम्मीदवार इस सीट के लिए, पटना साहिब के लिए जदयू ने भी तैयार कर लिया है और जदयू के मजबूत उम्मीदवार नजर आ रहे हैं, शिक्षाविद हैं, उन पर संभावना व्यक्त की जा रही है कि इस बार दाव जनता दल यूनाइटेड लगा सकती है, क्योंकि पटना राजधानी के इन दोनों सीटों पर नजर पटना साहिब और पाटलिपुत्रा पर जदयू की है। देखना दिलचस्प होगा कि अगर एक सीट राष्ट्रीय जनता दल को जाता है तो दूसरी सीट जदयू अपने लेगी और वो चाहेगी कि पटना साहिब का सीट उसे मिले, जहां से वो कायस्थ उम्मीदवार को उतार करके इस लड़ाई को दिलचस्प बताकर बना करके जीत सके। मधुबनी की बात करें तो यहां भी लड़ाई अशोक यादव जो वर्तमान सांसद हैं, हुकुमदेव नारायण के पुत्र हैं, लगातार उनका कब्जा इस पर रहा है। वहां ब्राह्मण या ईबीसी को लड़ाने की तैयारी चल रही है। इसमें भी नीतीश कुमार की भूमिका अहम होगी। जातीय गणना के बाद से बहुत सारे समीकरण बदले हैं। पश्चिम चंपारण की बात करें तो यहाँ भी जो 17 सीटें भारतीय जनता पार्टी के हैं उन पर विशेष रूप से इस बार नीतीश कुमार की नज़र है और नीतीश कुमार जहां ये देख रहे हैं कि थोड़ा सा भी भारतीय जनता पार्टी कमजोर है, वहां अपने उम्मीदवार को उतारने की पूरी तैयारी कर रहे हैं। पश्चिम चंपारण में संजय जायसवाल के विरुद्ध इस बार ब्राह्मण या भूमिहार उम्मीदवार को उतारने की तैयारी चल रही है और देखना दिलचस्प होगा कि ये लड़ाई कैसे त्रिकोणीय बनती है। पूर्वी चंपारण की बात करें तो राधा मोहन सिंह इस बार चुनाव तो लड़ेंगे, लेकिन उनका मुकाबला इस बार ईबीसी से होगा, यानी अत्यंत पिछड़ा वर्ग से उम्मीदवार उतारने की तैयारी चल रही है, जिससे कि राजपूतों का वोट एक तरफ किया जा सके और पूरे जो एस सी एस टी है, ओबीसी है, ईबीसी है, इसको मिला करके और एक नया नेक्सस तैयार किया जाए। इसमें नीतीश कुमार बड़ी तेज़ी से लगे हुए हैं। बात औरंगाबाद की करें तो औरंगाबाद में सुशील सिंह हैं, यहाँ पर भी कुशवाहा समाज के नेता और राजपूत समाज के नेता पर नज़र भिड़ाया हुआ है। इसके अलावे ईबीसी पर भी नज़र नीतीश कुमार की है, क्योंकि ईबीसी का आंकड़ा जब से 36 प्रतिशत नीतीश कुमार के जहन में बैठा है, आया है, तब से लगातार वो ईबीसी पर फोकस करना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि ये समाज उनसे धीरे धीरे छूटता जा रहा था। बक्सर की बात करें तो बक्सर में लड़ाई टफ होने जा रही है, क्योंकि अश्विनी चौबे की संभावना व्यक्त की जा रही है कि उनका टिकट इस बार कटेगा, तीसरी बार नहीं आ पाएंगे, यानी हैट्रिक मारने से इन्हें भी वंचित होना पड़ सकता है। तो ऐसी स्थिति में राजपूत और यादव के साथ साथ यहाँ दलित वर्ग के नेताओं का भी खोजबीन जारी है। देखना दिलचस्प होगा कि क्या होता है बक्सर में। उजियारपुर की बात करें तो यहाँ नित्यानंद राय के विरुद्ध कुशवाहा उम्मीदवार को उतारने की पूरी पूरी तैयारी जदयू की तरफ से की जा रही है और संभावना व्यक्त की जा रही है कि जदयू से जिस उम्मीदवार को उतारा जाएगा वो कहीं ना कहीं जनता दल यूनाइटेड के तरफ से उसकी तैयारी पूरी तरह से कर ली गई है और उस तैयारी के साथ नीतीश कुमार अपना पूरा का पूरा प्लान बना चुके हैं। वहीं अगर बात करें अररिया की तो आपको पता है अररिया में यह जो वर्तमान सांसद हैं वहाँ के प्रदीप कुमार, प्रदीप कुमार के विरुद्ध अल्पसंख्यक समाज से इस बार नीतीश कुमार अपने उम्मीदवार को उतारने की तैयारी में है, जबकि वास्तविकता यह है कि यहाँ से राष्ट्रीय जनता दल अपने उम्मीदवार उतारता रहा है और जीतता भी रहा है। सासाराम की बात करें तो ये रिजर्व सीट है और छेदी पासवान के जगह पर यहाँ जनता दल यूनाइटेड भी अपना उम्मीदवार खोजना शुरू कर चुका है। आपने, आपको पता होगा कि इसके लिए उनके समाज में भी कई पासवान नेता हैं। ललन पासवान भी इस मुहिम का हिस्सा बनने की तैयारी कर रहे हैं। ललन पासवान भीतर ही भीतर तैयारी में जुटे हुए हैं कि वह कैसे इस सासाराम की सीट पर अपना कब्जा जमाएं। तो वहीं महाराजगंज की बात करें तो जनार्दन सिंह सिग्रीवाल के विरुद्ध भी दो समीकरण बैठाए जा रहे हैं। एक समीकरण है जहां भूमिहार समाज का कोई नेता चुनाव लड़े, तो दूसरी तरफ नोनिया और बिंद समाज का यहाँ भी बहुत अच्छा जो है कहा जाता है कि वोट का प्रतिशत है, उसके लिए भी तैयारी चल रही है और ख़ास करके प्रशांत किशोर भी इस तैयारी में लगे हुए हैं। जहां भारतीय जनता पार्टी इस बार महाराजगंज की लड़ाई को समझ रही है कि बड़ा टफ होने वाला है, तो वहीं दूसरी तरफ प्रशांत किशोर भी इस लड़ाई में खास करके जो गंगा उस पार के सीट हैं, क्षेत्र हैं, लोकसभा है, उसमें इस बार प्रशांत किशोर अपने उम्मीदवार को उतारेंगे तो मामला त्रिकोणीय कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में एक बात तो तय होगा कि कैसे इस लड़ाई को लड़ी जाए। वहीं आपको बता दें कि इन सारी बातों को लेकर के जो सात सीटें हैं उस पर सीधा मुकाबला हुआ था, तो वहीं राष्ट्रीय जनता दल का सात सीटों पर ही मुकाबला हुआ था जनता दल यूनाइटेड के तरफ से। अब देखना दिलचस्प होगा कि नीतीश कुमार ने जो उनके गले में घंटी बांधी जा रही थी, वो घंटी वो सीधे तौर पे लालू प्रसाद के गले में बांध करके और आगे की रणनीति बनाना चाहते हैं, जिससे कि खुद उनके पास कोई रास्ता बने जिससे कि वो कभी भी अपने हिसाब से अपना काम कर सकें। यानी कि इस जो नए गठ उन पर गठ गठबंधन में नई जिम्मेवारी देने की बात चल रही थी, उन्हें जोड़ करके घेर करके रखने की तैयारी थी, वहाँ से वो फुर होना चाहते हैं और इसके लिए उन्होंने प्लान बना लिया है। लगातार मीटिंग का दौर जदयू में जारी है और इस मीटिंग के बाद नीतीश कुमार क्या फैसला करते हैं इंतजार कीजिए, क्योंकि दशहरा के बाद बहुत कुछ Bihar की राजनीति में देखने को मिलेगा। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। अगली खबर में जल्दी ही मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।